स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल रुदावली ट्रैंसेक्शन क्लब में वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में और को प्रेस कर दीजिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सोहावल रेलवे स्टेशन से लेकर रुदावली रेलवे स्टेशन तक डबलिंग का कार कम्प्लेट होने के बाद आज इन दोनों स्टेशनों के मद्ध में आपको हम अपने ट्रेन एक तैटेश जीरो साथ धन्बास से चलकर फिरोजपुर को जाने वाली गंगा सतलज एक्सप्रेस से आज अपनी आत्रा करेंगे और आज हम आपको एक तैटेश जीरो साथ गंगा सतलज एक्सप्रेस का स्पीड विव दिखाएंगे कैसे बिना क्रॉसिंग के इन दोनों स्टेशनों के मद्ध में आप ट्रेने चल रही हैं उसकी एक जलक दिखाएंगे तो वीडियो को अंतो तक जरूर देखिएगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब बहुत से कर लीजिएगा ये स्वहावल से लेकर रुदावली तक लगबग 25 किलो मीटर का सेक्षन हमारा डबलिंग का कम्पलीट है और इसके बाद रुदावली से लेकर पटरंगा तक हमारा 15 किलो मीटर के करीब में सेक्षन खुलने की उम्मीद है और उसके बाद एक छोटा सा सेक्षन हो जाएगा रसौली रेलवे स्टेशन से लेकर बारा बंकी रेलवे स्टेशन तक उस आठ से नौ किलो मीटर के सेक्षन के भी जल्द खुलने की उम्मीद है बारा बंकी से लेकर रसौली तक इसके बाद मान कर चलिए आपकी सोहावल से लेकर फटरंगा तक और फिर सपदरगन से लेकर बारा बंकी रेलवे स्टेशन तक बिना किसी क्रॉसिंग के ट्रेने अपनी रफ्तार से निकलेंगी हमारी ट्रेन अब रुदावली रेलवे स्टेशन की दिशा में बढ़ वही है आज हम आपको दिखाएंगे देवरा कोर्ट रेलवे स्टेशन से लेकर रुदावली रेलवे स्टेशन के बीच में 133.07 गंगा सतलज एक्सप्रेस से स्पीड व्यू कितनी रफ्तार में हमारी ट्रेन निकल वही है इसका अंदाजा आप लगाएंगे और हमें कमेंट सेक्षन में बताएंगे कि हमारी ट्रेन इन दोनों स्टेशनों के बीच में कितनी रफ्तार से निकली है आज का स्पीड व्यू देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जब पूरा सेक्षन डबलिंग का खुल जाएगा तो यहां ट्रेने कितनी रफ्तार से निकलेंगी तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और फिर मिलते हैं आप से लाश्ट में आप से लाश्ट में झाल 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 झाल